नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Play Store Download Kaise Karen. अगर आपके पास कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल है तो Play Store Download कैसे किया जाता है, आइए जानते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास कोई आईओएस यानी कि आईफोन है या आईपैड है तो उसमें Play Store Download नहीं कर सकते हो, पर अगर आपके पास कोई एंड्रॉयड फ़ोन है तो उसके अंदर प्ले स्टोर आसानी से डाउनलोड हो जाता है। अब अगली चीज़ ध्यान से सुनिए, मैं आपको बता दूं कि एंड्रॉयड मोबाइल में पहले से ही प्ले स्टोर होता है, बस आपको उसे ढूंढना है और अनेबल करना है। यहाँ पे कैसे ढूंढना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाइए, जहाँ पे मेन्यू बार आता है, देखिए आपको यहाँ पे ऐसे फोल्डर मिलेंगे जिसके अंदर बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं कुछ इस तरीके के। तो इसे आप ढूंढिए, आपको मिल जाएगा यहाँ पे प्ले स्टोर। पर अगर आपको फिर भी नहीं मिलता है तो आप सेटिंग में जाइए, अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए, नीचे की तरफ आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे ऐप्स। डायरेक्ट आपको ऐप्स ऑप्शन मिल जाएगा, इसे टच करिए, आपके एप्लीकेशन यहाँ पे शो हो जाएंगे। ये आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स, इस पे टच करिए और आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन हैं यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको गूगल प्ले स्टोर भी मिलेगा, एक एक करके नीचे आइएगा और देखिएगा तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा गूगल प्ले स्टोर। इस पे टच करें और आपको यहाँ मिलेगा अनेबल। तो यहाँ पे आपको अनेबल ऑप्शन मिलेगा। अगर आपका डिसेबल है तो अनेबल करिए। अगर आपके पास वीवो का फ़ोन है, सैमसंग का फ़ोन है या कोई और फ़ोन है तो उसमें डिसेबल हो जाता है, यहाँ पे अनेबल करिए। आपको यहीं कहीं ऑप्शन मिल जाएगा या नीचे की तरफ, उसे अनेबल कर लीजिए और आपका प्ले स्टोर आपके मेन्यू में आ जाएगा। शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको अभी भी कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।